Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, राजस्थान की जो प्रमुख शैलियां हैं या स्कूल जिनको कहते हैं, तो जिसमें हमने मेवाड़ और मारवाड़ शैली, तो इनको हमने पढ़ लिया था। नेक्स्ट देखिए, ढूंढाड़ शैली या आमेर शैली। तो इसमें हम जयपुर शैली की बात करेंगे, अलवर शैली और उणियारा शैली जो है उसकी बात करने वाले हैं। तो यहाँ जो प्रारंभ है वह राजा मान सिंह के समय से माना जाता है। आमेर शैली में प्रारंभ जो है वो किसके शासनकाल से माना जाता है? राजा मान सिंह जो प्रथम, राजा मान सिंह प्रथम के काल से माना जाता है। और उसके बाद जो है मिर्जा राजा जय सिंह, इनके समय को आमेर चित्रकला शैली का स्वर्ण काल कहा जाता है। तो मान सिंह के समय यशोदा का चित्र, कृष्ण भगवान के चित्र, लैला मजनू के चित्र जो है वह बने थे। और मिर्जा राजा जयसिंह के समय बिहारी सतसई, गीत गोविंद पर चित्र बने थे। तो इनका जो दरबारी था बिहारी, तो उसने बिहारी सतसई लिखा था, तो इस पर भी जो है चित्र बने थे, गीत गोविंद पर भी चित्र बने थे। तो आमेर जो शैली है इस पर सर्वाधिक प्रभाव जो है वो मुगल शैली का दिखाई देता है, क्योंकि देखिए राजा मान सिंह जो है इनके समय ही मुगल जो हैं इनके साथ इनके संबंध रहे थे। तो इस वजह से यहाँ जो चित्रकारी हुई है उस पर मुगल शैली का प्रभाव जो है वो सर्वाधिक दिखाई देता है। और यहाँ जो रंगों का प्रयोग किया गया उसमें प्राकृतिक रंग जो है उनका सबसे ज्यादा प्रयोग किया गया, जिसमें हरा रंग वह भी प्रयोग में लिया गया, बड़ और पीपल वृक्ष इनके चित्र बनाए गए, कृष्ण लीला जो है इनके चित्र बने, लैला मजनू हाथी घोड़े के चित्र जो है इस शैली के अंतर्गत बनाए गए थे। तो चलिए फर्स्ट है जयपुर शैली। तो जयपुर शैली जो है इसमें सबसे ज्यादा जो प्रारंभिक विकास जो हुआ था वो सवाई जयसिंह के समय हुआ था। तो सवाई जयसिंह जिन्होंने कला की उन्नति की दृष्टि से कई महत्वपूर्ण कार्य जो है वो करवाए थे, यहाँ तक कि उन्होंने 36 कारखाने जो हैं उसकी स्थापना भी करवाई थी, जहाँ पर जो कारीगर थे वो रहते थे। तो उसके बाद जो है प्रताप सिंह जो है उनके समय का काल जो है स्वर्ण काल माना जाता है जयपुर शैली के अंतर्गत, क्योंकि इनके समय में 50 से भी अधिक कलाकार जो हैं वो सूरत खाने में, यानी जहां पर पेंटिंग्स बनती थी, तो उस सूरत खाने में चित्रों को बनाने के लिए नियुक्त किए गए थे। 50 से भी अधिक कलाकार, किसने? प्रताप सिंह ने। तो इस वजह से इनके समय को जो है स्वर्ण काल माना जाता है। रामायण, कृष्ण लीला, महाभारत, गीत गोविंद पर चित्र जो है वो बने थे।
ईश्वरी सिंह के समय साहिब राम चित्रकार ने आदम का चित्र बनाए थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है। तो यहाँ अभी तक जो है कहाँ पर आमेर में ही चित्र जो है वो बन रहे थे, लेकिन ईश्वरी सिंह जो है, जो सूरत खाना था जहाँ चित्र बनाए जाते थे, तो उस केंद्र को आमेर से हटाकर जयपुर लेकर आए थे। और इनके समय में एक चित्रकार है साहिब राम और एक और आएगा लालचंद। तो इनकी जो है तारीफ बहुत होती है चित्रकारी में इनके समय में, ईश्वरी सिंह के समय में। तो साहिब राम जो है बहुत ज्यादा ये फेमस हुआ था, किसमें? ये आदम कद पोर्ट्रेट जो है वो बनाता था, यानी कि सर से लेकर पैर तक जो व्यक्ति का पूरा चित्र जो है वह बनाता था। ऐसी परंपरा जो है वो इसी ने डाली थी। और जो लालचंद जो चित्रकार होगा वह जानवरों की जो लड़ाइयाँ होती हैं उनके चित्र बनाता था। तो साहिब राम और लालचंद दो चित्रकारों के नाम याद रखेंगे जयपुर शैली के अंतर्गत। सवाई जयसिंह ने आमेर में सूरत खाने की स्थापना की थी। तो ये थोड़ा सा पहले की लाइन है, यहाँ पहले ये सबसे पहली लाइन है कि जो सवाई जयसिंह हैं इन्होंने आमेर में सूरत खाने की स्थापना की थी और आमेर से जयपुर लेकर आए थे ईश्वरी सिंह। ठीक है, ये याद रखेंगे। और यहाँ के चित्रों में रंग जो है केसरिया, पीला, हरा और लाल, ये रंग जो है वो प्रयोग में लाए जाते थे। और सजावट के लिए जो इन चित्रों को बहुत जाना जाता था, बहुत सजावट जो है इसमें होती थी। पीपल, मोर, इनके चित्र भी देखने को मिलते हैं। तो यहाँ मुगल चित्रकला का काफी प्रभाव दिखाई दिया और मुगल चित्रकला जो है जहाँ पर भित्ति चित्रण जो है वो सर्वाधिक होता था। भित्ति चित्रण माधव सिंह के समय हुआ था। तो भित्ति चित्रण जो कि मैंने आपको बता दिया है कि दीवारों पर होने वाला चित्रकारी, ठीक है। और माधव सिंह जो कि ईश्वरी सिंह का भाई था, तो उसके समय में पुंडरीक हवेली जयपुर की जो प्रसिद्ध है भित्ति चित्रण के लिए बहुत फेमस है। तो ये कार्य जो है वो माधव सिंह के समय हुआ था भित्ति चित्रण का। मुगल शैली का प्रभाव मिलता है जहां पर भित्ति चित्रण जो है वो बहुत फेमस होते थे। वहीं लालचंद ने पशुओं की लड़ाई के चित्र बनाए थे। तो साहिब राम जो है उसने कैसे चित्र बनाए थे? बड़े व्यक्ति चित्र बनाए थे, यानी आदमकद चित्र बनाए थे। ये परंपरा जो है वो लेकर आया था साहिब राम। उसके बाद लालचंद इसने पशुओं की लड़ाई के चित्र बनाए थे, ठीक है, ये याद रखेंगे। और जो सवाई माधव सिंह प्रथम थे, इनके समय जो कलाकार थे उनकी एक बात और थी कि ये चित्रों में रंगों को ना भरकर क्या करते थे, मोती, लाख, लकड़ी की जो मणियां होती हैं उनको चिपका कर और फिर जो है चित्रकारी करते थे। ठीक है, थोड़ा ये भी ध्यान रखेंगे। यहाँ के जो प्रमुख चित्रकार हैं जयपुर शैली के वो हैं साहिब राम, हमने पढ़ लिया है साहिब राम के बारे में जो कि आदमकद चित्र बनाते थे। सालिग्राम, लालचंद, लालचंद पशुओं की लड़ाई के चित्र बनाए, मोहम्मद शाह, रघुनाथ, गंगा बख्श और रामजी दास इत्यादि। ठीक है, तो इन प्रमुख चित्रकारों के नाम भी आप ध्यान रखें। साहिब राम और लालचंद तो आपको ध्यान में रखना ही है। नेक्स्ट है अलवर शैली। तो अलवर शैली जो है जयपुर से अलग होकर राजा प्रताप सिंह के समय में स्वतंत्र अस्तित्व में आती है। तो उनके समय के दो चित्रकार जो हैं शिव कुमार और डालू राम, तो ये जयपुर से अलवर आते हैं और अलवर में यहाँ पर भित्ति चित्रण जो है वो प्रारंभ हो जाता है। ध्यान रखना है कि विनय सिंह का समय जो है अलवर शैली में स्वर्ण काल माना जाता है। जो स्थान अलवर में विनय सिंह का है चित्रकला में, वही स्थान मुगल चित्रकला में अकबर का था, याद रखेंगे। ठीक है, विनय सिंह बलदेव से चित्रकारी सीखते थे। किससे सीखते थे? बलदेव से। तो ध्यान रखना है कि विनय सिंह के समय के जो चित्रकार हैं बलदेव और गुलाम अली, इन्होंने शेख सादी की पुस्तक गुलिस्तां का चित्रण किया है। ठीक है, तो उनके शासनकाल की एक अनोखी घटना थी जिसका चित्रण किया था। तो देखिए इनके समय में, विनय सिंह के समय में वैश्याओं के चित्र जो हैं वह भी मिलते हैं। महाराजा शिवदान सिंह के समय कामशास्त्र का चित्रण हुआ, यानी कि जो महाराजा शिवदान सिंह थे इनके शासनकाल में काम कला के आधार पर निर्मित सैकड़ों चित्र जो हैं वो बने थे। ध्यान रखेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है। ठीक है, ध्यान रखना है इनके समय में कामशास्त्र का चित्रण हुआ। और यहाँ पर जो चित्रकार रहे हैं डालचंद, नानकराम, बलदेव और गुलाब अली। तो बलदेव जिनसे जो विनय सिंह हैं चित्रकारी सीखते थे, तो ये मैंने आपको बता दिया है। और डालू राम या डालचंद, तो ये जो चित्रकार रहा जो कि जयपुर से अलवर जो है आता है और यहाँ पर और भित्ति चित्रों का चित्रण जो है वो यहाँ पर किया जाता है। इन चित्रों में हरा, नीला, सोने के रंग का प्रयोग किया गया। चंडी पाठ, योगासन, दुर्गा सप्तशती के चित्र जो हैं वो बनाए गए। मूलचंद जो था वह हाथी दांत का चित्र बनाने में माहिर था। ठीक है, अब देखिए ये लाइन कितनी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो विशेषता हटके है वही एग्जाम में पूछी जाएगी। पहली बात क्या पूछी जाएगी, एक तो इनके चित्रकारों के नाम जो है वो ध्यान में रखें। ठीक है, डालचंद और बलदेव का नाम आता है, इसके अलावा मूलचंद का नाम भी पूछा जाता है क्योंकि हाथी दांत का चित्र जो है वो यहीं पर बना मूलचंद के द्वारा। याद रखेंगे मूलचंद हाथी दांत का चित्र बनाने में माहिर था। और ये जो शैली है ये ईरानी, मुगल और राजस्थानी शैली का मिश्रण है। नेक्स्ट है उनियारा उपशैली या उणियारा उपशैली, तो टोंक में है उनियारा, क्या है? एक स्थान है। बूंदी व जयपुर शैली का इस पर प्रभाव दिखाई देता है। धीमा, बख्ता, मीर बख्श और काशीराम प्रमुख चित्रकार हैं उनियारा शैली के। तो ये जो उनियारा उपशैली है, तो यह शैली का जो विकास है कौन करते हैं? जो नरूका ठिकाने के वंश होते हैं, तो उनके द्वारा जो है इस शैली का विकास किया गया था। उसके बाद देखिए हाड़ौती शैली या हाड़ौती स्कूल, तो इसमें दो शैलियों के बारे में पढ़ेंगे, कोटा शैली और बूंदी शैली। तो यहाँ सर्वाधिक विकास जो है सुरजन सिंह के समय हुआ था। और ये जो बूंदी शैली है, तो आज संसार भर में जो भी संग्रहालय आप देखेंगे जहाँ चित्रकला जो है वो देखी जाए, तो बूंदी शैली के चित्र जो है वो सर्वाधिक मिलते हैं। ये जो बूंदी शैली है इस पर मेवाड़ शैली का ही प्रभाव रहा था। तो सर्वाधिक विकास जो है सुरजन सिंह के समय हुआ था बूंदी शैली का, और और भाव सिंह ने इसे संरक्षण प्रदान किया था, यानी इन्होंने इस चित्रकारी को बचा के रखा। उम्मेद सिंह का समय जो है बूंदी शैली का स्वर्ण काल कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने चित्रशाला का निर्माण करवाया था, ठीक है। और भित्ति चित्रों का स्वर्ग जो है कहा जाता है इसे। इन्होंने क्या करवाया था? शाला यानी कि वो जगह। तो उम्मेद सिंह का समय जो है वो स्वर्ण काल कहा जाता है। तो इनके समय में जो है एक चित्र है जंगली सुअर का शिकार करते हुए, उम्मेद सिंह का ही है, जो कि सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है। और देखिए कि इसमें जो विशेषताएं हैं बूंदी शैली की, तो सर्वाधिक आपको पशु पक्षियों के चित्र जो हैं, बादलों के चित्र, जलाशयों के चित्र जो हैं वह भी देखने को मिलते हैं। साथ में नाचता हुआ मोर, खजूर का वृक्ष, इस तरीके के चित्र जो हैं वो बूंदी शैली की देन है। तो इस शैली के चित्रकारों में अहमद अली, सुरजन सिंह और रामलाल ये मुख्य हैं। इन तीनों के नाम ध्यान में रखेंगे। पशु पक्षियों का व प्रकृति का चित्रण तो इसमें हुआ है। तो मैंने आपको बताया कि ये जो शैली है इसमें आपको सर्वाधिक जो है प्रकृति की जो विविधता है, पशु पक्षियां और जो सतरंगी जो बादल हैं, जलाशय हैं, इनका चित्रण जो है वो सर्वाधिक हुआ है बूंदी शैली के अंतर्गत। और आज संसार भर में जो भी संग्रहालय हैं वहाँ बूंदी शैली के चित्र जो हैं वो मिलते हैं। नेक्स्ट है कोटा शैली। महाराव उम्मेद सिंह का समय जो है स्वर्णकाल माना जाता है। तो ये महाराव जो उम्मेद सिंह हैं ये अलग हैं, और अभी हमने जब राजा उम्मेद सिंह पढ़े थे वो अलग थे। तो उनका जो चित्र है जंगली सुअर का शिकार करते हुए वो सबसे ज्यादा फेमस है। और उनके नाम से ये भी याद रखिएगा कि बूंदी शैली में चित्रशाला का निर्माण जो है राव उम्मेद सिंह के समय ही हुआ था। और यहाँ कोटा शैली जो है इसमें महाराव उम्मेद सिंह का समय जो है वो स्वर्णकाल माना जाता है। दोनों अलग हैं, ध्यान में रखें।
कोटा शैली के जो चित्रकार हैं गोविंद राम, डालू, लच्छी राम, नूर मोहम्मद, और यहाँ पर शिकार के दृश्य जो हैं वो सर्वाधिक देखने को मिलते हैं। बूंदी शैली में हमने क्या देखा था? सर्वाधिक प्रकृति की विविधता का चित्रण जो है वहाँ पर हुआ था। और वहीं कोटा शैली जो है यहाँ शिकार के दृश्य, यहाँ तक कि महिलाओं को भी शिकार करते हुए दिखाया गया है। सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी में डालू चित्रकार ने रागमाला का चित्रण किया था। तो देखिए इस शैली में नारियों, महिलाओं यानी जो रानियाँ थीं उनको भी शिकार करते हुए दिखाया गया है। तो स्त्रियों की जो आकृति होती थी उनकी आकृतियों का कोटा शैली में अत्यंत सुंदर चित्रण हुआ है। और यहाँ पर रंगों का प्रयोग हुआ जिसमें हल्के हरे, पीले, नीले रंग जो हैं वो सबसे ज्यादा देखने को मिले हैं। तो देखिए नोट में मैंने क्या लिखा है कि शेखावटी की हवेलियाँ अपने भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं, ठीक है, क्योंकि मुगल चित्रकला जो है उसका प्रभाव यहाँ दिखाई देता है, तो यहाँ शेखावटी की हवेलियों में भी भित्ति चित्र जो है वो सर्वाधिक दिखाई पड़ते हैं। उदयपुर वाटी में जोगीदास की छतरी के भित्ति चित्र और चित्रकार कौन है? देवा है। तो एक पॉइंट जो है ये भी याद रखेंगे। तो यहाँ पर आपकी जो शैलियाँ हैं वो कंप्लीट होती हैं। तो यहाँ पर आप एक चीज याद रखिए कि किसके समय में स्वर्ण काल रहा और प्रमुख जो चित्रकार थे वो कौन थे। इसके अलावा जो है उसकी जो मेन विशेषता है वह कौन सी है। जैसे कि हमने पढ़ा कि कोटा शैली जो है यहाँ महिलाओं को शिकार करते हुए दिखाया गया है, तो ये मेन विशेषता थी कोटा शैली की। उसके बाद देखिए कुछ प्रमुख आधुनिक चित्रकार जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। राम गोपाल विजयवर्गीय, ये कहाँ के हैं? बालेर सवाई माधोपुर के हैं। इनके गुरु का नाम शैलेंद्र नाथ डे और सबसे ज्यादा इनका विषय जो है क्या रहा है प्रिय? नारी चित्रण, ठीक है, चित्रण का सर्वाधिक प्रिय विषय रहा है नारी चित्रण। एकल चित्र जो है प्रदर्शनी की परंपरा को इन्होंने शुरू किया था और इनका जो प्रमुख चित्र है वह है अभिसार निशा। तो ये तीन पॉइंट जो है राम गोपाल विजयवर्गीय के बारे में याद रखें। कौन कौन से? कि इनके चित्रण का जो विषय था नारी चित्रण था, एकल चित्र प्रदर्शनी की परंपरा को इन्होंने शुरू किया और जो प्रमुख चित्र है इनका अभिसार निशा। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए जो चित्रकार हैं वो हैं भूर सिंह शेखावत। कहाँ के हैं? धोंदलिया बीकानेर के। राजस्थानी जनजीवन व क्रांतिकारियों का चित्रण इन्होंने किया था, ठीक है, भूर सिंह शेखावत ने। गोवर्धन लाल बाबा कांकरोली राजसमंद के। भीलों के चितेरे जो हैं इनको कहा जाता है, चितेरे यानी कि चित्रकार, तो भीलों के चित्रकार इनको कहा जाता है गोवर्धन लाल बाबा को। और इनका जो चित्र है वह है बारात।
नेक्स्ट है परमानंद चोयल, ये कहाँ के हैं? कोटा के हैं और भैंसों के चितेरे इनको कहा जाता है। तो इम्पोर्टेंट जो लाइन जो कि एग्जाम में केवल यही इनके बारे में पूछी जाएगी कि भीलों के चितेरे किनको कहा जाता है? गोवर्धन लाल बाबा को। परमानंद चोयल इनको भैंसों के चितेरे कहा जाता है। नेक्स्ट है कृपाल सिंह शेखावत, ये हैं मऊ सीकर के। इनके गुरु का नाम है भूर सिंह शेखावत और आप सभी जानते हैं कि ब्लू पॉटरी में सिद्धस्थ हैं कृपाल सिंह शेखावत। 25 रंगों का इन्होंने प्रयोग किया ब्लू पॉटरी में और इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया। ठीक है, कई बार एग्जाम में इनके बारे में पूछा गया है और हस्तकला में भी इनके बारे में हमें सुनने को पढ़ने को मिलेगा। देवकी नंदन शर्मा अलवर के हैं, इनके गुरु का नाम शैलेंद्र नाथ डे। तो राम गोपाल विजयवर्गीय जो हैं उनके गुरु भी शैलेंद्र नाथ डे और देवकी नंदन शर्मा इनके गुरु का नाम भी क्या है? शैलेंद्र नाथ डे। ठीक है, पशु पक्षी व भित्ति चित्रण जो है इनकी थीम रही है और ये master of nature and living objects के नाम से प्रसिद्ध हैं। ठीक है, मैंने वही लाइन यहाँ लिखी है जो कि आपके एग्जाम में आएगी। ठीक है, भीलों के चितेरे गोवर्धन लाल बाबा को कहा जाता है, परमानंद चौयल जो है उन्हें भैंसों के चितेरे कहा जाता है और देवकी नंदन शर्मा जिन्हें master of nature and living object, इन्होंने पशु पक्षियों और भित्ति चित्रण जो है इसके लिए फेमस रहे हैं, तो इसीलिए इन्हें इस नाम से नवाजा गया है। ज्योति स्वरूप जोधपुर के हैं, इनर जंगल इनकी मुख्य चित्र श्रृंखला रही है। ठीक है, सौभाग्यमल गहलोत ये कहाँ के हैं? जयपुर के हैं और इन्हें नीड़ का चितेरा कहा जाता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट लाइन हो गई इनके लिए, नीड़ यानी कि घोंसला, तो इन्हें नीड़ का चितेरा कहा जाता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम नेक्स्ट टॉपिक जो है करेंगे। Thank you.